गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, मैं doctor Dhiraj Bakolia, associate professor, government Lohia college Churu. आज अपन बात करेंगे बहुत ही लेटेस्ट टॉपिक पटवारी भर्ती परीक्षा 2021। हम ये जानते हैं कि राजस्थान अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड के द्वारा पटवारी भर्ती परीक्षा 2021 का आयोजन 23 और 24 अक्टूबर 2021 को किया जा रहा है। मात्र एक सप्ताह शेष बचा है और इस एक सप्ताह में अपने को इस परीक्षा के लिए, परीक्षा के संदर्भ में क्या रणनीति अपनानी है, इसके ऊपर आज अपन फोकस करने का प्रयास करेंगे। अपन ये देखेंगे कि इस अंतिम सप्ताह में अपन क्या करें और कैसे करें कि पटवारी जैसी परीक्षा में अपन सफलता अर्जित कर सकें। सारी सारी बातों पर अपन फोकस करने का प्रयास करेंगे। आपसे एक निवेदन है, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, कमेंट करें, शेयर करें, बेल आइकन का बटन दबाएं। चलिए शुरुआत करते हैं अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड द्वारा आयोजित पटवारी भर्ती परीक्षा 2021 के बारे में। पहले एक बार इसके ऊपर अपन दृष्टिपात करते हैं कि ये जो भर्ती परीक्षा का आयोजन हो रहा है, इस भर्ती परीक्षा में क्या-क्या चीज़ें पूछे जाने वाली है और उनका वेटेज क्या रहेगा, कितने प्रश्न किस सेक्शन से पूछे जाएंगे और उनका अंक कितना होगा। जैसे कि अपन यदि नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें, 38 क्वेश्चन जो कुल मिलाकर 76 मार्क्स का हो, यानी ये ध्यान रखिएगा कि एक क्वेश्चन 2 मार्क्स के होंगे। कुल मिलाकर 150 प्रश्न इस परीक्षा में आएंगे जिनका अंक टोटल मिलाकर 300 होगा। और इस प्रकार से प्रत्येक सेक्शन से, प्रत्येक भाग से कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनमें जनरल साइंस यानी कि, अ, सामान्य विज्ञान, इतिहास, राजनीति, भूगोल, हिंद, इंडिया जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स। ये हम बात कर रहे हैं भारतीय स्तर की, जिसमें जनरल साइंस है, इतिहास है, पॉलिटिकल यानी कि राजनीति विज्ञान का भाग है और भूगोल का भाग, जो भारतीय यानी कि हम यूँ कह सकते हैं कि भारतीय इतिहास, भारतीय राजव्यवस्था यानी कि भारतीय संविधान और भारत का भूगोल, इनसे संबंधित सामान्य ज्ञान के प्रश्न पूछे जाएंगे। कुल मिलाकर 38 प्रश्न होंगे जिनका टोटल अंक 76 होगा।
जो दूसरा एरिया है उसमें geography, history, current culture and polity of Rajasthan. अब जो दूसरा सेक्शन है या जिसमें से क्वेश्चन आने हैं दूसरे भाग से, वो राजस्थान से आने और राजस्थान में राजस्थान का भूगोल, राजस्थान का इतिहास और संस्कृति और इसके अलावा राजस्थान की जो पॉलिटी है यानी कि राजस्थान की जो राजनीति है उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। इन प्रश्नों की संख्या होगी तीस और इनका अंक होगा साठ। यानी कि राजस्थान से संबंधित जो सामान्य ज्ञान जिसे हम कह सकते हैं, राजस्थान का सामान्य ज्ञान के संबंध में तीस प्रश्न पूछे जाएंगे और कुल साठ अंकों का होगा। तीसरा पार्ट होगा जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी का, जिनमें कुल मिलाकर बाईस प्रश्न आएंगे और जो कुल मिलाकर चौवालीस अंकों का होगा। सिर्फ सामान्य स्तर की दसवीं के लेवल की जो जनरल हिंदी है और जनरल अंग्रेजी है उनसे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, बाईस प्रश्न चौवालीस अंक। सबसे महत्वपूर्ण जो पार्ट है इस परीक्षा का वो ये है जिसमें मेंटल एबिलिटी, रीजनिंग और बेसिक न्यूमेरिकल एफिशिएंसी जिनको हम सामान्य गणित कह सकते हैं उनसे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे और इनकी कुल संख्या होगी पैंतालीस और अंक होंगे कुल मिलाकर इनके नब्बे, यानी कि नब्बे अंकों के पैंतालीस प्रश्न। सामान्य रूप में जो हम मेंटल एबिलिटी जिसे कहते हैं, रीजनिंग जिसे कहते हैं, सामान्य गणित जिसे कहते हैं, उसके संबंध में आएंगे। और इस परीक्षा में सबसे ज़्यादा भार जो है, सबसे ज़्यादा अंक जो है वो इसी एरिया के, इसी क्षेत्र के। इसके अलावा एक छोटा सा क्षेत्र आएगा बेसिक कंप्यूटर का, जिसमें पंद्रह प्रश्न पूछे जाएंगे जो तीस अंकों के होंगे। कुल मिलाकर एक सौ पचास प्रश्न आएंगे और तीन सौ अंकों का होगा। इसमें अपर अगर टोटल मार्क्स की तरफ दृष्टिपात करें तो सबसे ज़्यादा नब्बे अंक मेंटल एबिलिटी, रीजनिंग और सामान्य गणित के हैं। उसके पश्चात छिहत्तर अंक जो है वो जनरल साइंस, इतिहास, राजनीति और भूगोल जो कि भारत के संबंध में उसके, और उसके पश्चात साठ अंक आएंगे राजस्थान के सामान्य ज्ञान के, जिसमें से राजस्थान का भूगोल, राजस्थान का इतिहास और कल्चर और इसके अलावा राजस्थान की राजनीति के बारे में, राजस्थान के प्रशासन के बारे में प्रश्न पूछे जाएंगे। ये सबसे ज़्यादा वेटेज वाला एरिया है जिसको हम प्राय इग्नोर कर देते हैं या जिस पर अपन ज़्यादा फोकस नहीं करते, वो है कंप्यूटर, ध्यान दीजिएगा, मात्र पंद्रह क्वेश्चन और तीस अंक, और इसमें कोई बहुत भारी कंप्यूटर के प्रश्न नहीं आने वाले, सामान्य जानकारी से संबंधित प्रश्न आएँगे जो अपन हल कर सकते हैं। जो कंप्यूटर का सामान्य ज्ञान थोड़ा बहुत भी रखता है वो भी इन प्रश्नों को हल कर सकता है। ये एक प्रकार से बोनस कह सकते हैं, तीस अंक है बोनस, लेकिन अपन इसमें प्राय लापरवाही बरत लेते हैं और इन प्रश्नों की तरफ जरा ध्यान नहीं देते। हमें इस परीक्षा में सफलता के लिए सभी चीज़ों पर फोकस करना, कोई भी चीज़ कम नहीं है, कोई भी चीज़ कमज़ोर नहीं है, सारी की सारी चीज़ें अपने आप में महत्वपूर्ण है। जो भाग इसमें किए हैं पांचों भाग, वो पांचों के पांचों ही महत्वपूर्ण, हम किसी को इग्नोर नहीं कर सकते। समग्र रूप में फोकस करके ही हम इस परीक्षा में सफलता अर्जित कर सकते हैं। अब इस एक सप्ताह में हम क्या करेंगे इसके बारे में थोड़ा सा आके ध्यान करते हैं कि सबसे पहली बात जो आपको याद रखनी है, स्कोरिंग टॉपिक्स पर फोकस रखकर तैयारी की जाए। जैसे अभी मैंने आपको कहा कि नब्बे अंक गणित जैसे एरिया से है, छिहत्तर अंक जो भारत का सामान्य ज्ञान है उससे है, साठ अंक जो राजस्थान का सामान्य ज्ञान है उससे है। अगर हम इन तीनों को अपन जोड़ ले तो आप देखेंगे कि बहुत बड़ा एरिया जो लगभग सत्तर प्रतिशत के आसपास है, बहुत बड़ा एरिया इन तीन चीजों से है, सामान्य गणित, भारत का सामान्य ज्ञान और राजस्थान का सामान्य ज्ञान। हमें जो सबसे ज्यादा वेटेज वाला है, जो सबसे ज्यादा अंक वाला है, उस पर सबसे ज्यादा फोकस करके रखना है, क्योंकि इसमें अगर अपन कामयाब हो जाते हैं, जैसे नब्बे अंक मेंटल एबिलिटी के हैं, रीजनिंग या बेसिक न्यूमेरिकल एफिशिएंसी जिसे हम सामान्य गणित कहते हैं, उनके जो नब्बे अंक है, उन नब्बे अंकों में थोड़ी सी प्रैक्टिस के आधार पर अपन बहुत अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं। ये जो दूसरा भाग है जिसमें जनरल साइंस भी है, इतिहास भी है, पॉलिटी भी है और ज्योग्राफी भी है, जो कि भारत के संबंध में है, करंट अफेयर्स भी इसमें है, इसके अंकों का भार छिहत्तर प्रतिशत है और राजस्थान का जो सामान्य ज्ञान है उसका साठ है, यानी कि छिहत्तर अंक, साठ अंक, नब्बे अंक, और इनका भार चूंकि सबसे ज़्यादा, इसलिए अगर इन पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस किया जाए तो हम अच्छे तरीके से इसमें अंक हासिल कर सकते हैं। उन सब्जेक्ट्स पर या टॉपिक्स को पहले पढ़े जो अच्छा स्कोर दिला सकते हैं। यानी कि ये जो मैंने आपको तीन चीज़ें बतलाई है, mental ability, reasoning, basic numerical efficiency और इसके अलावा भारत का भूगोल और राजस्थान सॉरी भारत का सामान्य ज्ञान और राजस्थान का सामान्य ज्ञान, यदि इन पर अपन ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करें तो हम अच्छा स्कोर इस परीक्षा में अर्जित कर सकते हैं। इसलिए इनको ध्यान में रखते हुए हमें परीक्षा पर ध्यान देना है। इसका मतलब ये कदापि नहीं है कि आप बाकी टॉपिक्स जो दो और बच गए हैं, जैसे सामान्य हिंदी और अंग्रेजी और कंप्यूटर, इन पर आप ध्यान ना दें। हमें सबको कवर करते हुए चलना है, लेकिन इन पर हमें विशेष रूप से फोकस करना है। दूसरी चीज जो है कंप्यूटर, जैसा कि अभी मैंने आपको कहा कि कंप्यूटर का सिलेबस बेसिक है, जिनमें से पंद्रह प्रश्न पूछे जाएंगे। ये अपन क्लियर कर चुके हैं कि सिर्फ सामान्य कंप्यूटर की जानकारी होनी चाहिए, कोई विशेष गहराई वाली बातें नहीं है। पंद्रह प्रश्न इसमें से पूछे जाएंगे और स्कोरिंग में भी इसका रोल रहेगा, बहुत महत्वपूर्ण रोल रहेगा, क्योंकि पंद्रह प्रश्न का मतलब है तीस अंक, और तीस अंक आप थोड़ा सा सामान्य रूप में उसको पढ़कर तैयार कर लें तो निश्चित रूप से तीस में से आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। इसलिए इसमें से आपको नई तकनीक के साथ कंप्यूटर के टॉपिक अच्छे से तैयार करने हैं, नई तकनीक के साथ, यानी कि कंप्यूटर में नई चीजें क्या आई है, तकनीक में नई चीजें क्या आई है, नए शब्द क्या आए हैं, विशेष रूप से बाइनरी कोड, उनको भी आपको ध्यान में रखना है। अगर ये नई वर्तमान की जो टेक्नोलॉजीज जो आ रही है उनको अगर अपन अच्छी तरीके से तैयार कर लेवे तो निश्चित रूप से इनमें अपने को कामयाबी हासिल हो सकती है। एक ये जो एंड्रॉयड मोबाइल आ रहे हैं और इनके संबंध में जो शब्दावली आ रही है वर्तमान में, जो प्लेटफार्म वर्तमान में चल रहे हैं, जो प्रोसेसर वर्तमान में चल रहे हैं, उनको भी आपको ध्यान में रखना है। लेटेस्ट कंप्यूटर कौन से आ रहे हैं, लेटेस्ट टेक्निक कंप्यूटरों में कौन सी आ रही है, इनके बारे में भी आपको ध्यान में रखना है। अगर ये थोड़ी सी आप जानकारी जुटा लें या एक कंप्यूटर की जो आती है एक सामान्य सी पुस्तक, उसको आप तैयार कर लें, पढ़ लें, तो निश्चित रूप से आप इसमें तीस में से अच्छे स्कोर को प्राप्त कर सकते हैं। ती-, तीसरी चीज, समय बहुत कम बचा है। मैंने कहा जैसे कि मात्र एक सप्ताह बचा है और अपने को इस एक सप्ताह में ही सारी की सारी चीजें कवर करनी है। इसलिए एक सप्ताह में कोई नया टॉपिक पढ़ने की बजाय अब तक जो तैयार किए उसे प्राथमिकता देकर रिवीजन करना है, क्योंकि एक सप्ताह में पर नया टॉपिक नहीं पढ़ सकते। अगर नया टॉपिक पढ़ेंगे भी तो अपने दिमाग में ठीक तरीके से सेट नहीं हो सकता। इसलिए जो अब तक आपने तैयारी कर ली है, क्योंकि आपने पटवारी की परीक्षा में का जब से आवेदन किया है, या हो सकता है उससे पहले से आप पटवारी परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं, आपने अपने दिमाग को सेट करके रखा है, उसके हिसाब से आप सिलेबस को अलग-अलग भागों में डिवाइड करते हुए अलग-अलग समय प्रबंधन के साथ आपने निश्चित रूप से उसकी अच्छी तैयारी की होगी। अब तक आपने जो तैयारी कर ली है वो काफ़ी है। अब आपको नई चीज़ नहीं देखनी है, नई किताब नहीं देखनी है, नई गाइड नहीं देखनी है, नया कुछ भी नहीं करना है। जो आपने अब तक तैयार कर लिया है केवल अब आप उसकी रिवीजन को ही ध्यान में रखें, केवल उसकी रिवीजन करें और नया कुछ भी नहीं करें। सात दिन का समय, सात दिन में पांच टॉपिक है और उस पांच टॉपिक को कैसे समय प्रबंधन के हिसाब से अपने को तैयार करने हैं। पांच टॉपिक कौन कौन से? एक में भारत का सामान्य ज्ञान है, एक में राजस्थान का सामान्य ज्ञान है, एक में हिंदी और अंग्रेजी है, एक में गणित है और एक में कंप्यूटर है। ये पांच पार्ट है इसके। पांचों पार्ट को आपको सात दिनों के हिसाब से समय प्रबंधन करते हुए पढ़ना है, उनको रिवीजन करना है, नई चीज की शुरुआत नहीं करनी है। चौथी चीज, एनसीईआरटी और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताबों में दिए सिलेबस से संबंधित टॉपिक के ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को खासतौर पर पढ़ें। कब से? कक्षा छह से लेकर के कक्षा बारह तक जो एनसीईआरटी की बुक्स है, जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की जो बुक्स है, सारी बुक्स जिसमें सामाजिक विज्ञान की भी शामिल है, जिसमें विज्ञान की भी शामिल है, जिसमें गणित की भी शामिल है, इन सारी बुक्स को आप अच्छी तरह से तैयार कर लें। तैयार क्या करना है आपको, जो इसके अंत में ऑब्जेक्टिव प्रश्न दिए होते हैं, सिलेबस के हिसाब से आपके कौन-कौन से प्रश्न आ रहे हैं, सिलेबस के हिसाब से आपके कौन-कौन से टॉपिक है, उनके ऑब्जेक्टिव प्रश्न आप तैयार करें। प्रत्येक बुक में दिए हुए होते हैं, चाहे वो एनसीईआरटी की बुक्स हो, चाहे वो राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक हो, जो टॉपिक होता है, जो चैप्टर होता है, उसके अंत में ऑब्जेक्टिव प्रश्न दिए हुए होते हैं, पाँच दस प्रश्न होते हैं, उनको आप तैयार करें, उनको आप पढ़ें, वो क्या पूछ रहे हैं और उसका जवाब क्या है, उसकी प्रैक्टिस आप करें। खास तौर पर केवल उन टॉपिक से जुड़े हुए ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को ही एक बार आपको देखना है। कंफ्यूजन वाले टॉपिक में अब ज़्यादा समय खराब ना करें। कोई ऐसे टॉपिक्स हो सकते हैं जो आपके दिमाग के हिसाब से, आपके हिसाब से कंफ्यूजन वाले हैं, उन पर अपने को समय खराब नहीं करना है, उनको अपने को ज़्यादा समय नहीं देना है। जो आप कर चुके हैं, जिनमें आप क्लियर है, उन्हीं को आप समय दें। उन्हें कोर्स कंप्लीट होने के बाद समय दे सकते हैं। यानी कि जो कंफ्यूजन वाले हैं, जिनको ऐसा लगता है कि आपको ये कंफ्यूज कर सकते हैं, तो उन पर एक विशेष रणनीति बनाएं, उनको किसी चीज़ के साथ को रिलेटेड करके याद करने की कोशिश करें, डेट के हिसाब से या आ, कोई विशेष आयोजन के हिसाब से, विशेष तिथियों के हिसाब से, विशेष घटना के हिसाब से आप उनको को रिलेटेड करें, एक दूसरे के साथ जोड़ने का प्रयास करें, ताकि आप उनमें क्लियर हो सके, आपका माइंड एकदम क्लियर हो सके। इसलिए कंफ्यूजन वाले क्वेश्चन में अभी समय खराब नहीं करें। अगर आपने कोर्स कंप्लीट हो गया तो अब एक बार उसको समय दें और उनको किसी चीज़ के साथ जोड़कर उनको हल करने की कोशिश करें। किसी चीज़ से आप रिलेटेड करें उसको, उसके पश्चात वो आसानी से आपको हल हो सकते हैं। घर पर मॉडल पेपर को सोल्व करने की टाइम बाउंड प्रैक्टिस करें। टाइम बाउंड का मतलब कि अपने पास इस परीक्षा के लिए कितना समय है और उस समय में अपन 150 प्रश्न कैसे हल कर सकते हैं। जितने समय का पेपर है उसके हिसाब से 150 प्रश्न हल करने की प्रैक्टिस आप घर पर करें ताकि परीक्षा के दौरान तय समय में 150 प्रश्न हल हो सके। ये आपको एक बार प्रैक्टिस करनी है, आपको तय करना है कि अपने को ये डेढ़ सौ क्वेश्चन हल करने हैं और इतना अपने को समय और इस समय में अपने को डेढ़ सौ क्वेश्चन कैसे करने हैं। अगर आप थोड़ी सी एक दिन ये प्रैक्टिस कर लेंगे, एक दिन में कई बार आप ये अगर प्रैक्टिस कर लेंगे, चार पांच बार प्रैक्टिस कर लेंगे, तो कम से कम आप इतना अवश्य जान पाएंगे कि आप परीक्षा के लिए तय समय में इतने प्रश्न हल कर सकते हैं, कोई प्रश्न छूटे नहीं। इस बात को आपको ध्यान में रखना है और माइनस मार्किंग का विशेष ध्यान देना है, विशेष ध्यान देना है, क्योंकि माइनस मार्किंग आपको एकदम से पीछे धकेल सकती है, आपके चयन को प्रभावित कर सकती है। इसलिए मॉडल पेपर सॉल्व करें और टाइम के अनुसार जो आपको समय मिलने वाला है उस टाइम के अनुसार आपको डेढ़ सौ प्रश्न कैसे हल कर सकते हैं उन पर आपको फोकस करना है। अंग्रेजी या हिंदी दोनों ही भाषाओं में वर्तनी या ग्रामर की गलतियों को समझकर सुधार करने की प्रैक्टिस करें, क्योंकि एक बहुत बड़ा पार्ट है इसमें किसका, हिंदी और अंग्रेजी, और इसमें जो आनी है वो व्याकरण आनी है, ग्रामर आनी है। और ग्रामर में या व्याकरण में आप क्या गलतियां कर सकते हैं, विशेष रूप से वर्तनी संबंधी गलतियां, उनको आपको ध्यान में रखना है, उन पर आपको थोड़ी प्रैक्टिस करनी है। जैसे प्राय हम गलतियां करते हैं अंग्रेजी में, और जिसको अपन सबसे ज़्यादा सरल समझते हैं यानी कि हिंदी, उसमें हमारी गलतियां होने की संभावना सबसे ज़्यादा रहती है। क्यों? क्योंकि हम हिंदी में ओवर कॉन्फिडेंस होते हैं, हम अपन ये समझते हैं कि हिंदी बहुत सरल है और उसको अपन कर लेंगे, लेकिन वास्तव में बहुत बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे सारे परीक्षार्थी हिंदी में सबसे ज़्यादा गलतियां करते हैं। और गलतियां कहाँ होती है? सिर्फ वर्तनी संबंधी होती है और व्याकरण संबंधी होती है, और कोई गलतियां नहीं होती। और यहीं पर अपन माइनस में चले जाते हैं। यही अपना एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक होता है और अपने को इस ड्रॉबैक को ही दूर करना है कि किस प्रकार से अपन हिंदी और अंग्रेजी की जो भाषाओं संबंधी त्रुटियां हैं उनको सुधार करें। और इसका एक ही तरीका है, अपन प्रैक्टिस करें। इसके लिए प्रैक्टिस के बिना आप सुधार नहीं सकते, इसको प्रैक्टिस से ही हल किया जा सकता है। तारीखों, घटनाक्रमों को कड़ी से कड़ी जोड़कर चित्रों के माध्यम से याद करने की प्रैक्टिस करें। तारीख और घटनाक्रम प्राय सामान्य ज्ञान में ये काफ़ी चीज़ें पूछी जाती हैं और अपन कई बार कंफ्यूज भी हो सकते हैं, एक ही डेट को लेकर कंफ्यूज हो जाते हैं, वर्ष को लेकर कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे अपन मान लें, उदाहरण लें कि हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था, 18 जून भी एक डेट आती है, इक्कीस जून भी एक डेट आती है, कंफ्यूज हो जाते हैं। अपने को किसी चीज़ के साथ कोरिलेटेड करना है। जैसे अपन ये कहें कि माउंट आबू में जो गुरु शिखर है उसकी ऊंचाई कितनी है, अपन इसमें भी कंफ्यूज हो जाए, कहीं पर 1722 मीटर मिलेगी, कहीं पर 1727 मीटर मिलेगी। इस चीज़ को अपने को रिलेटेड करना है। जैसे सत्रह सौ सत्ताईस, सत्रह सौ सत्ताईस एक डेट है इसकी जयपुर के बसाने की, इस प्रकार से आप दो चीज़ों को आपस में जोड़ें। और याद अगर आप और तरीका ढूंढ सकते हैं, चित्र को भी उसके साथ जोड़ा जा सकता है, तारीख को और घटनाक्रम को जोड़ना, आपस में कड़ी बनाना कि इसके साथ ये, इसके साथ ये, इसके साथ ये। अगर आप ऐसा करते हैं तब आपको वो चीज़ इतनी अच्छी तरीके से याद हो जाएगी कि आपको ज़िंदगी में दोबारा नहीं भूल सकते उसको। इसलिए ज़रूरी है कि आप उसको एक चीज़ के साथ दूसरी चीज़ को को रिलेटेड करें, उसको जोड़े और कड़ी बना लें, इसके साथ ये, इसके साथ ये, इसके साथ ये। तो इससे क्या हो जाएगा कि आपका माइंड एकदम क्लियर हो जाएगा और दोबारा कभी आप उसके बारे में कंफ्यूज नहीं होंगे। अगर एक बार आपने इस प्रकार की प्रैक्टिस कर ली, हाँ इसमें थोड़ा सा आपको जोर लगाना पड़ सकता है, समय देना पड़ सकता है और चीज़ों को ढूंढना पड़ सकता है। अगर ऐसा आप एक बार कर लेते हैं तो आने वाले समय में हमेशा के लिए समस्या आपकी हल हो सकती है। और अलग-अलग विषयों और टॉपिक्स में लेटेस्ट अपडेट का ध्यान रखें। जो भी सामान्य ज्ञान की चीज़ें, विशेष रूप से करंट सामान्य ज्ञान में ताज़ा वैश्विक भारत और राजस्थान से जुड़े टॉपिक्स पर फोकस करें और जो अपडेट आ रहे हैं ताज़ा, जो बड़े घटनाक्रम विशेष रूप से उन पर आपको ध्यान देना है। अखबार आप निरंतर पढ़ते रहें, अखबार कभी ना छोड़ें। और अखबार में जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है वो होती है संपादकीय। एक प्रश्न आता है उसमें संपादकीय का, जिसमें चार पांच अलग अलग चीजें आती है वैश्विक घटनाक्रम के बारे में, भारतीय घटनाक्रम के बारे में भी, राजस्थान के घटनाक्रम के बारे में भी, तो उसको आप अवश्य पढ़ें। उसको पढ़ेंगे तो आपका जो करंट जीके है वो अपने आप तैयार होता चला जाएगा। करंट जीके के लिए आपको ये सब चीजें करनी पड़ेंगी। और अगर आप मान लीजिए आपको घर पर पढ़ने का समय नहीं है, अखबार पढ़ने लेके आप ऑनलाइन अखबार पढ़ लीजिए। ऑनलाइन अखबार पढ़ने से भी आपकी जो चीज़ें हैं वो क्लियर होती रहेगी। जो मेन घटनाक्रम है अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय और प्रादेशिक, इन घटनाक्रमों पर आप विशेष फोकस रखें। कोरोना के बारे में जो अपडेट्स हैं उनके बारे में भी आप एकदम अपडेट रहें। कितने लोगों को वैक्सीन लग चुकी है, कौन सी वैक्सीन लग रही है, कौन सी वैक्सीन को हमने अनुमति दे दी है, ये सब चीज़ें आप विशेष रूप से ध्यान में रखें। एक, एक विषय को दिन में कम से कम एक बार 40 मिनट तक पढ़ें। एक विषय जो आप पढ़ रहे हैं, मान लीजिए आप राजस्थान का भूगोल पढ़ रहे हैं, मान लीजिए आप भारत का इतिहास पढ़ रहे हैं, मान लीजिए आप भारतीय संविधान पढ़ रहे हैं, मान लीजिए आप राजस्थान का कल्चर संस्कृति पढ़ रहे हैं, तो जो भी आप टॉपिक्स पढ़ रहे हैं उसको कम से कम 40 मिनट तक लगातार पढ़ें। और उसके बाद दस मिनट का गैप ज़रूर लें, यानी कि आप एक बार कंटिन्यू घंटों नहीं पढ़ें, बीच बीच में गैप लेते हैं। ये आपको एनर्जी प्रदान करने का कार्य करेगा। बीच बीच में आप ब्रेक लें थोड़ी देर के लिए, और अगर आप चाहें तो दस मिनट की झपकी ज़रूर लें। ये जादू जादू का काम करती है। जो दस मिनट की झपकी है ये जादू का काम करती है। वास्तव में मैंने खुद ये देखा है, खुद महसूस किया है। और, और दस मिनट की झपकी के बाद आप बहुत ज़्यादा रिफ्रेश महसूस करते हैं। अगर आप लगातार जैसे एक घंटा पढ़ लिया, आप थोड़ी देर ब्रेक ले लें, एक बार थोड़ा सा मूड फ्रेश कर ले, बाहर टहल ले थोड़ा सा दस मिनट के लिए, फिर वापस आए, फिर वापस तैयार करें, वापस पढ़े, नया टॉपिक ले। और इस प्रकार से आप लगातार अनवरत रूप से कंटिन्यू पढ़ते रहे, तैयारी करते रहे और जो कंफ्यूजन है, जो कमी है, उनको दूर करने का प्रयास आप करें। कोई ऐसी बात नहीं कि आपको सफलता हासिल ना हो। पटवारी परीक्षा में गणित ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक का आता है, यानी कि गणित को ऐसा नहीं है कि बहुत हार्ड गणित आएगी, मैंने कहा आपको सामान्य गणित आनी, और अधिकतम जो स्टैंडर्ड रहेगा उसका ट्वेल्थ तक का रहेगा अधिकतम स्टैंडर्ड। वैसे जो दसवीं लेवल की बुक्स है वो काफ़ी है आपके लिए। कक्षा छः से बारहवीं तक की बोर्ड की किताबों से पढ़ाई करें, गणित की बात कर रहे हैं, बोर्ड की किताबों से कक्षा छः से बारहवीं तक की, या मौलिक रूप में दसवीं पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करें, गणित की पढ़ाई करें और चैप्टर के पीछे दिए गए ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को हल करने का प्रयास अवश्य करें। गणित की बुक में जो चैप्टर खत्म होने के पश्चात ऑब्जेक्टिव बुक्स, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो दिए गए उनको हल करने का प्रयास करें, क्योंकि आपके जो प्रश्न आएंगे पेपर में, परीक्षा में, वो ऑब्जेक्टिव आएंगे। फिर आपको रफ कागज़ पर उनको जो पेपर के पीछे दिया हुआ होता है उस पर आपको हल करके देखना होगा। इसलिए ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को हल करने के लिए आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपके लिए फायदेमंद होगा। और गणित कोई हार्ड नहीं आने वाली, सामान्य गणित आने वाली है, प्राय दसवीं लेवल तक की आने वाली है। इसलिए गणित के प्रश्नों में आप जो बोर्ड की किताबें उनको आप पढ़ें और प्रश्न पेपर के चैप्टर के अंत में जो प्रश्न आते हैं ऑब्जेक्टिव, उनको आप तैयार अवश्य कर लें। पटवारी भर्ती के लिए हुई पिछली परीक्षाओं के प्रश्न पत्रों को एक बार पढ़कर सॉल्व करें। जो पिछले सालों में जितनी भी परीक्षाएं हुई है पटवारी भर्ती के लिए, उनको एक बार आप अवश्य पढ़ें और पढ़ने के बाद उनको आप सोल्व करने का प्रयास करें। ये जो सात दिन बचे हैं आप उनमें यह रणनीति अपनाएं। पिछले सालों के जो प्रश्न हैं उनको आप सोल्व करें और अपना आकलन करें कि इनमें से आप कहाँ तक कामयाब हो रहे हैं। इससे आप पेपर में आने वाले प्रश्नों के स्टैंडर्ड के बारे में जान जाएं। इसमें यह फायदा होगा कि आपको ये पता चल जाएगा कि पटवारी भर्ती परीक्षा में जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं उनका स्टैंडर्ड क्या है और आप उस स्टैंडर्ड में अपने आप को कहाँ स्टैंड पाते हैं, इससे ये पता चल जाएगा और आपका कॉन्फिडेंस इससे मजबूत होगा। इसलिए पिछली भर्ती के जितने भी प्रश्न हैं, पेपर हैं, उनको आप हल करने का प्रयास अवश्य करें।
इस परीक्षा में अलग अलग विषयों में पास होना जरूरी नहीं है, बल्कि पूरी परीक्षा में आने वाले मार्क्स के आधार पर मेरिट बनेगी। ये जो मैंने पांच आपको इसमें अलग अलग टॉपिक बतलाए हैं, अलग अलग जो एरिया है, जैसे भारत का सामान्य ज्ञान है, राजस्थान का सामान्य ज्ञान है, हिंदी अंग्रेजी है और गणित है और कंप्यूटर है। ये जो पांचों अलग अलग टॉपिक्स है, इनमें अलग अलग चीज़ों में पास होना जरूरी नहीं है, बल्कि जितने भी अंक टोटल में से 300 में से जो टोटल अंक आए हैं उसी के आधार पर आपकी मेरिट बननी है। इसलिए टोटल मार्क्स को ध्यान में रखकर, 300 के अंक को ध्यान में रखकर ही हमें तैयारी करनी है। विशेष फोकस उन चीज़ों पर करना है जो सबसे ज़्यादा मार्क्स वाले हैं, और जो कम मार्क्स वाले हैं उनको छोड़ना नहीं है, बल्कि उनको भी अपने को अच्छे से तैयार करना है। इसलिए मेरिट के बारे में आप ये ध्यान में रखें, टोटल की मेरिट बनने वाली है। पिछले डेढ़ से दो साल तक का करंट सामान्य ज्ञान पढ़कर उसे कवर करना है। यानी कि अगर अपन करंट जीके की बात करें तो सिर्फ पिछले दो साल का आप देखें, दो साल को आप कवर कर लें। अगर दो साल का करंट जीके आप कवर कर लेते हैं, 2020 और 2019 यहाँ तक आप कवर कर लेते हैं, उससे बाहर जाने वाला नहीं। करंट जीके कम से कम उससे बाहर जाने वाला नहीं। और ये जो करंट जीके है, इनमें भी आप बड़ी घटनाओं पर फोकस ज़्यादा से ज़्यादा करें। जो महत्वपूर्ण और बड़ी घटनाएं हुई है उन पर आपको ध्यान देना है, उनके आधार पर ही प्रश्न आएंगे। छोटी और मामूली घटनाओं के बारे में प्रश्न नहीं पूछे जाते। जो बड़ी घटनाएं होती है, जो महत्वपूर्ण घटनाएं होती है, उनके संबंध में ही प्रश्न पूछे जाते हैं। हाल ही में जो ये ओलंपिक्स जो हुए हैं, पैरा ओलंपिक और ओलंपिक, इनके बारे में भी आप अच्छी तरह से तैयारी कर लें, क्योंकि इनसे जुड़े हुए प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर जो भारत से जुड़ी हुई घटनाएं हैं, भारत चीन, भारत अमेरिका, भारत पाकिस्तान, इनके संबंध में भी जो संबंध रहे हैं उनके बारे में भी आप अच्छी तरीके से तैयार रही कर लें। डोकलाम विवाद के बारे में आप देख लें। इसके लिए मेरा एक वीडियो भी है भारत चीन संबंध के बारे में, उससे भी आप देखें, उसमें चित्रों के साथ मैंने समझा है, तो ये चीज़ें आपकी और आसानी से क्लियर हो जाएगी। इसलिए पिछले दो साल का करंट जीके आप मुख्य घटनाक्रमों के साथ याद करें। एकाग्रता का शांत वातावरण में पढ़ाई करें। ये भी एक बड़ा बड़ी समस्या होती है कि अपन किस समय पढ़ें, कब पढ़ें, कैसे पढ़ें। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप जब मन करें तब पढ़े, पढ़े तो चित्त को, मन को, मस्तिष्क को एकाग्र करके पढ़े और वातावरण शांत होना चाहिए। शोर शराबा बिल्कुल नहीं हो, बच्चों का शोरगुल नहीं हो या ट्रैफिक का शोरगुल नहीं हो, बड़े शांत वातावरण में आप पढ़े। इससे आपका ध्यान नहीं बंटेगा, जो पढ़ रहे हो वो याद भी रहेगा, क्योंकि अगर आप शांत वातावरण में पढ़ेंगे तो आपका ध्यान इधर उधर नहीं जाएगा। ध्यान इधर उधर नहीं जाएगा तो आप जो पढ़ रहे हैं वो आपके दिमाग में बैठेगा और वो आपको अच्छी तरीके से याद भी रहेगा। इसलिए शांत वातावरण में पढ़ने का प्रयास आपको करना है।
लगातार प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। प्रैक्टिस के बिना आप गलतियाँ कर सकते हैं। कई बार अपन ऐसे सोचते भी हैं कि अरे ये तो मुझे आता था, लेकिन एक प्रश्न जब आप परीक्षा में हल कर चुके होते हैं, बाहर आते हैं, उस समय आपको यह एहसास होता है कि आपने ये गलती कर दी, इसको तो आप जानते थे लेकिन आप ये हल नहीं कर पाए, आपने दूसरा हल कर दिया और आप कंफ्यूज हो गए। इसके लिए ज़रूरी है कि आप प्रैक्टिस करें। बिना प्रैक्टिस के परीक्षाओं में, प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता प्राप्त करना आसान नहीं है, बड़ा टेढ़ा काम हो जाता है। गणित और अंकों से संबंधित प्रश्नों, कंप्यूटर में बाइनरी नंबर सिस्टम और फॉर्मूला को ध्यान में रखना जरूरी है। ये आपके दिमाग में सेट होना चाहिए, तभी आप ऐसी परीक्षाओं में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। एक बात ध्यान रखें कि जब पेपर आपके हाथ में आए, एकदम शांत चित्त से प्रश्न पत्र को ले, उसके खोलने के पश्चात आप प्रश्न को ध्यान से पढ़ें। जब आप प्रश्न हल करें, आप ध्यान रखिएगा, जब आप प्रश्न पत्र हल करें आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है प्रश्न पर, उत्तर पर नहीं, प्रश्न पर। प्रश्न को समझना जरूरी है कि क्या पूछा गया। अपन कई बार गलती यही कर देते हैं, प्रश्न को ठीक से नहीं पढ़ते, सरसरी तौर से जल्दीबाजी में प्रश्न पढ़ते हुए तुरंत अपन किसी को सही उत्तर मानते हुए टिक कर लेते हैं और ओएमआर शीट में गोला काला कर देते हैं। पहले आप पहला राउंड लें, उस राउंड में आप प्रश्न को अच्छी तरह से पढ़ें, प्रश्न को पढ़कर जो आपकी नज़र में सही उत्तर है उसको एक बार आप टिक कर लें, गोला काला नहीं करें, टिक करें। इसी प्रकार से जितने प्रश्न हैं एक बार आप पूरा पेपर हल करें, प्रश्न को पढ़ें और टिक करें। उसके पश्चात आप ओएमआर शीट भरने बैठें, तब पुनः प्रश्न को पढ़ें और फिर एक बार और जांचें कि आपने जो उत्तर के टिक किया है वो सही है क्या। जब आप क्लियर हो जाए कि हाँ ये सही है, फिर आप गोला काला करें। इसी प्रकार से जितने फर्स्ट राउंड में आपने जितने प्रश्न हल किए उनके आप गोले काले कर लें। प्रथम राउंड में याद रखिएगा, प्रथम राउंड में आपको वही प्रश्न करने जिनमें आप हंड्रेड परसेंट श्योर हैं, हंड्रेड परसेंट श्योर है, गोले काले कर दीजिए। अब सेकेंड राउंड लीजिए, सेकेंड राउंड में वो शेष बचेंगे जिनमें आप, आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं, यानी कि आप थोड़े बहुत कंफ्यूज हैं। कंफ्यूजन वाले प्रश्नों पर अब विशेष फोकस करना है और उस समय आप उनको अच्छी तरीके से मनन करें, प्रश्न को अच्छी तरह से पढ़े, समझे कि वो पूछ क्या रहा है और आप कहाँ कंफ्यूज हो रहे हैं। प्राय आप दो ऐसे समान प्रश्न होंगे, उत्तर होंगे, समान ऑप्शन होंगे जिनमें आप कंफ्यूज हो रहे हैं। यहाँ पर आपको मनन करने की आवश्यकता होगी। आप अपने मेमोरी को यूज करें, मेमोरी का ढक्कन खोलें और आप वहाँ पर जाकर मनन करने का प्रयास करें कि इसका क्या होगा। फिर जब आप यहाँ क्लियर हो जाएं तब आप उसको टिक करें, इस सेकेंड राउंड ले जितने आपको कंफ्यूजन वाले हैं उसको आप टिक करें और फिर उसके पश्चात उनको गोलों को काल, भरते समय एक बार पुनः प्रश्न को पढ़ें, पुनः आप क्लियर करें कि हाँ यही सही है, उसके बाद आप भरें। और इसी प्रकार से आपको दो राउंड के बाद तीसरा राउंड भी लेना है। एक बार आप प्रश्नों को गिन लें कि क्या आपने कितने प्रश्न हल किए और माइनस मार्किंग है तो आपको केवल वही करने हैं जो आपको हंड्रेड परसेंट आते हैं। अगर आपने गलत कर दिए तो माइनस मार्किंग में आप घाटे में चले जाएंगे। इसलिए कोशिश करें कि ऐसे प्रश्न बिल्कुल ना करें जो आपको बिल्कुल ना हो, जिनमें आप श्योर हैं उनको ही आपको हल करना है। मेरिट पेपर के हिसाब से तय होती है कि किस प्रकार से पेपर आता है और किस प्रकार से आप हल कर पाते हैं, किस प्रकार से स्टूडेंट समझ पाते हैं, उसी के आधार पर आप तय होती है। आप निश्चिंत रहें, शांत चित्त से आप हल करें और शांत चित्त से आप तैयारी करें। एक सप्ताह है, आप रिवीजन करें और आप नया कुछ भी ना करें, मेरी आपको ये सलाह है। आशा आपको वीडियो पसंद आया होगा। कहीं पर और आप कंफ्यूजन महसूस कर रहे हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर लिख सकते हैं। पटवारी भर्ती परीक्षा के लिए सभी परीक्षार्थियों को मेरी तरफ से शुभकामनाएं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।